बी सी सी आई को मिला टीम इंडिया का नया कोच अनिल कुम्बले होंगे टीम इंडिया के नय कोच रवी शास्त्री के बाद अनिल कुम्बले हो सकते हैं भारतिय टीम के नय कोच टी ट्वंटी वर्ल्ड कप के बाद पूरा हो जाएगा रवी शास्त्री का कारेकाल टीम इंडिया के कप्तान विराट कोली के लिए मुश्किलें कम होती नजर नहीं आ रही अगले महीने शुरू होने वाले विश्व कप के बाद रवी शास्त्री गेंदबाजी कोच भरत अरुन और फिल्डिंग कोच आर श्रीधर का कारेकाल समाप्त होने वाला है अब BCCI एक बार फिर से हेड कोच के लिए अनिल कुम्बले से संपर्क करने के लिए तयार है आपको याद दिला दे कि कप्तान कोली और कोच अनिल कुम्बले के बीच बहुत जादा नहीं बनती दोनों में विवाद होने के बाद कुम्बले ने 2017 में कोच के पद से स्तीफा दे दिया था कुम्बले के स्तीफे के बाद विराट की सिफारिश पर ही रविसास्त्री को टीम इंडिया का कोच बनाया गया था विराट और रविशास्त्री के बीच बॉंडिंग सभी को पता है दोनों में खूप पटती है BCCI सचीव जैशा पहले ही कह चुके हैं कि उनके पास टीम इंडिया के लिए एक स्पस्ट रोड मैप है मतलब साफ है अगर अनिल कुमले को टीम इंडिया का कोच बनाया जाता है तो विराट कोली बहुत जादा दिनों तक टीम इंडिया की कमान नहीं संभालने वाले